Areca palm एक बहुत ही ब्यूटीफुल indoor plant है। आपने इसको जहाँ पे भी रखा है वहाँ पे ऑक्सीजन का लेवल तो इंक्रीज़ होता ही है, साथ में ये बिल्कुल पॉश और रॉयल फीलिंग देता है। लेकिन ये काफ़ी सेंसिटिव होता है, बात बात पे इसकी टिप ब्राउन होने लगती है और समझ में नहीं आता है कि ये टिप ब्राउन क्यों हो रही है। मेरे पास दो areca palm हैं, दोनों काफ़ी हेल्दी हैं और आपने मेरे कई वीडियोस में इनको देखा होगा। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक एक इन्फॉर्मेशन दूंगी ए टू जेड की areca palm की कैसे केयर करते हैं, कैसे पानी देते हैं, fertilizer, pesticide, pruning, each and everything. इस वीडियो की एक एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से देखिएगा। So let's start. ये plant डिफरेंट डिफरेंट साइजेस में आता है, कुछ बहुत छोटे होते हैं, एक्चुअली वो यंग plant होते हैं, आप उनको अपने टेबल के ऊपर रख सकते हो। कुछ चार फीट के होते हैं, कुछ छः फीट के होते हैं। आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग नर्सरी से ला सकते हो। आप इसको सीड से भी उगा सकते हो। इसके बीज आते हैं मार्केट में, ऑनलाइन भी आते हैं, आप उनको ख़रीद के इसको उगा सकते हो। लेकिन ये काफ़ी टाइम टेकिंग प्रोसेस है क्योंकि areca palm बहुत ही स्लो ग्रोइंग plant है। बीज के जर्मिनेट होने से लेके एक दो पत्ती आने तक लगभग ढाई से तीन महीने लग सकते हैं। एक और तरीका है, अगर आपके पास एक काफ़ी घना areca palm है तो आप उसको रूट से डिवाइड कर सकते हो, एक से दो या तीन areca palm बना सकते हो। बट बेस्ट ऑप्शन यही है कि आप इसको नर्सरी से लेके आओ। जब मैं नर्सरी से areca palm खरीदती हूँ तो एक चीज़ पे फोकस करती हूँ और वो ये है कि मैं सबसे हेल्दी areca palm खरीदती हूँ। नर्सरी वाले मोस्ट ऑफ द टाइम क्या करते हैं कि अगर कोई areca palm थोड़ा वीक हो रहा है, उसकी लीव्स ख़राब हो रही हैं, तो वो बोलते हैं मैडम इसको साफ़ करके दे देते हैं, ये ये सब चलता रहता है areca palm में। बट मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ मत करना। अगर आप एक वीक areca palm को घर पे लेके आओगे तो आपको और ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, ये plant और ज़्यादा स्ट्रेस में जाएगा। लेकिन अगर आप हेल्दी areca palm को घर पे लेके आ रहे हो तो आपको चैलेंजेस कम फेस करने पड़ेंगे। हम areca palm को most of the time indoor रखते हैं, शेड में रखते हैं, तो आप इसको किसी भी पॉट में लगा सकते हो। आप सेरामिक में लगा सकते हो, प्लास्टिक में, सीमेंट में, क्ले में, किसी में भी लगा सकते हो। मेरा एक plant प्लास्टिक के पॉट में है और एक सेरामिक के पॉट में है। अगर आपका एक्सपीरियंस अभी तक एरेका के साथ अच्छा नहीं रहा है, आपको चैलेंजेस फेस करने पड़े हैं, तो आप मिट्टी के पॉट में, दैट इज़ क्ले पॉट में ही इसको लगाओ। जब भी मैं इस plant को नर्सरी से लेके आती हूँ तो मैं इसको तुरंत दूसरे पॉट में शिफ्ट नहीं करती हूँ, क्योंकि जब plant हम नर्सरी से लेके आते हैं तो वो स्ट्रेस में होते हैं, वो शॉक में होते हैं। और जितने भी प्लांट्स हम नर्सरी से लेके आते हैं, अगर हम उनके साथ repotting के सारे छोटे छोटे रूल्स फॉलो करें तो उनको प्रॉब्लम नहीं होती है।
मेरा वीडियो है इस चैनल पे, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, आप उसको ज़रूर देखिएगा। इसकी मिट्टी वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए, जैसे कि सारे प्लांट्स की होती है, लेकिन इसकी वेल ड्रेन के साथ साथ कॉम्पैक्ट भी होनी चाहिए। इस plant का upper portion that is leaves जो हमें दिखता है वो काफ़ी बड़ा होता है एज कंपेयर टू रूट्स। इसकी roots as compare to plant छोटी होती है। अगर हमने काफ़ी सॉफ्ट मिट्टी ली है तो इसकी जड़ें ख़राब हो जाती हैं, इसकी ग्रिप ख़राब हो जाती है, plant स्ट्रेट नहीं खड़ा हो पाएगा और बेंट होने लगेगा। इसलिए इसकी मिट्टी काफ़ी कॉम्पैक्ट होनी चाहिए। इसके सॉइल मिक्सचर में 60% नॉर्मल गार्डन सॉइल जो भी आपके एरिया में अवेलेबल है, रेड है, ब्लैक है, क्ले है, जैसी भी है, 60% आपको नॉर्मल गार्डन सॉइल लेनी है। 25% आपको सैंड लेनी है, कंस्ट्रक्शन सैंड, कहीं भी कंस्ट्रक्शन हो रहा है वहाँ से ले आइए या आप मार्केट से खरीद लीजिए। एंड 15% आपको compost लेना है, कोई भी compost, vermi compost, cow dung compost, kitchen compost, कोई भी। हम इसमें कोकोपीट ऐड नहीं करेंगे और compost की क्वांटिटी हमने बहुत कम रखी है क्योंकि ये दोनों चीज़ें मिट्टी को काफ़ी सॉफ्ट बना देते हैं। अगर आपके पास नीम केक पाउडर या कोई फंगिसाइड और इंसेक्टिसाइड है तो आप उसको भी थोड़ा सा ऐड कर सकते हो। Areca palm के लिए आइडियल टेम्परेचर है 15 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री सेल्सियस। अगर 25 डिग्री से 28 या 29 भी होता है तो इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसके ऊपर जाने पे इसकी टिप ब्राउन होने लगती है क्योंकि ये स्ट्रेस में जाता है। सेम ऐसा ही होता है विंटर्स में, जब टेम्परेचर 11 डिग्री सेल्सियस या 10 डिग्री सेल्सियस टच करता है तो ये फिर से स्ट्रेस में जाता है और टिप ब्राउन होने लगती है, ग्रोथ रुक जाती है। अब मैं आपको बताती हूँ कि मैं इस चीज़ को कैसे रिलेट करती हूँ। अगर मैं किसी रूम में हूँ और मुझे अनकंफर्टेबल फील हो रहा है, मुझे बहुत गर्मी लग रही है, तो मैं समझ जाती हूँ कि areca palm को भी प्रॉब्लम हो रही होगी। अगर मैं बैठी हूँ और मुझे ठंड लग रही है, मुझे फुल स्लीव्स पहननी है या उलन पहनना है, तो मैं समझ जाती हूँ कि एरेका को भी प्रॉब्लम हो रही होगी। ये कंडीशन सारे प्लांट्स के साथ नहीं है, ये तुलसी और करी पत्ता के साथ ऐसा नहीं होता है, वो हमसे बहुत ज़्यादा गर्मी बियर कर सकते हैं, लेकिन areca palm को सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल चाहिए, थोड़ा भी ऊपर नीचे होता है तो इसको प्रॉब्लम होती है। Areca palm की लोकेशन क्या होनी चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट और बिल्कुल सिंपल है। इसे ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट चाहिए। अगर आपने इसको किसी ऐसे जगह पे रखा है जहाँ पर रोशनी कम आती है, जैसे आपने इसको कॉरिडोर में रखा है या स्टेयर्स के पास रखा है जहाँ पर रोशनी कम आती है, तो इसकी ग्रोथ रुक जाएगी। लेकिन इसके ऊपर सीधे धूप नहीं पड़नी चाहिए। मेरे इस plant के एक साइड पे डायरेक्ट सनलाइट पड़ रही थी, ऑल्दो ग्लास के थ्रू आ रही थी, लेकिन इसको हार्श सनलाइट बिल्कुल नहीं पसंद है, जबकि दूसरी साइड plant बिल्कुल सही है। अगर plant में कोई प्रॉब्लम होती तो पूरे plant की लीव्स बर्न होती, लेकिन सिर्फ वही लीफ बर्न हुई है जो सनलाइट के कांटेक्ट में थी।
मुझे पहले थोड़ा डाउट होता था कि कुछ areca palm तो मैंने ग्राउंड पे भी देखे हैं, लाइक सोसाइटीज़ में होते हैं, रोड साइड में होते हैं, वो भी तो डायरेक्ट लगे हुए हैं, उन पे भी तो डायरेक्ट धूप लग रही है, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो हमारे घर में जो areca palm है उन्हें धूप से क्यों प्रॉब्लम है? बट फास्ट से देखा तो जो ग्राउंड में areca palm लगे हैं, जिन पे हार्श सनलाइट पड़ती है, उनको भी सन बर्न हुआ है, उनकी लीव्स भी ख़राब हुई हैं। मैं पाम ट्री की बात नहीं कर रही हूँ जो गोवा और केरला में होते हैं, मैं areca palm की बात कर रही हूँ। अगर आप अपने areca palm को धूप दिखाना चाहते हो तो उसको वही धूप दिखाना जो आप बियर कर। विंटर्स में 12 बजे और 2 बजे की धूप भी हमें अच्छी लगती है, तो आप उसमें areca palm को रख सकते हो। लेकिन समर्स में कभी-कभी 6 बजे और 7 बजे की धूप भी बहुत हार्श हो जाती है, तो उसमें areca palm को नहीं रखना है। तो अगर आपने अपने areca palm को किसी ऐसी जगह पे रखा है जहाँ पे बहुत तेज़ धूप आ रही है तो इसकी टिप ब्राउन हो जाएंगी। अगर आपने ऐसी जगह पे रखा है जहाँ पर रोशनी कम है, थोड़ा अंधेरा है, तो भी इसकी टिप ब्राउन हो जाएंगी। एक चीज़ और है, areca palm को वेंटिलेशन पसंद है, आप इसको फ्रेश एयर देने की कोशिश करना। कोशिश करिएगा कि इसको विंडो और डोर के पास रखो। इस plant की वाटर की requirement as compare to other indoor plants थोड़ी सी डिफरेंट है। हम बाकी indoor plants में पानी तब देते हैं जब उनकी टॉप सॉइल ड्राई हो जाती है, फिर हम उसको अंदर से चेक भी करते हैं कि अंदर गीली तो नहीं है। जब हमें पूरा श्योर हो जाता है कि ये अंदर तक सूख गई है, हम तब पानी देते हैं। लेकिन areca palm को मॉइस्चर बहुत पसंद है। आप इसकी सॉइल को कम्प्लीटली अगर ड्राई कर दोगे तो इसकी टिप ब्राउन हो जाएंगी अंडर वाटरिंग की वजह से। तो मैं क्या करती हूँ, इसकी टॉप सॉइल चेक करती हूँ। अगर मुझे लगता है कि मॉइस्चर तो काफ़ी ख़त्म हो चुका है और अगर आज मैंने पानी नहीं दिया तो कल तक ये पूरी तरीके से सूख जाएगी, तो मैं इसको पानी देती हूँ। और पानी मैं इंस्टॉलमेंट में देती हूँ। अभी एक मग दिया, फिर थोड़ी देर में दिया, फिर थोड़ी देर में दिया। मैं तब तक देती हूँ जब तक पानी नीचे से निकल ना जाए। ये प्रोसीजर फॉलो करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि रूट्स नीचे होती हैं, रूट्स को नीचे पानी चाहिए। लेकिन अगर मिट्टी गीली है और फिर भी आप इसको बार-बार पानी दे रहे हो तो इसमें ओवर वाटरिंग हो जाएगी, इससे इसकी टिप ब्राउन हो जाएंगी, इस plant में Fungus लग सकते हैं, रूट्स ख़राब हो जाएंगी, रूट्स गल जाएंगी, रूट्स के गलने से plant ख़राब हो जाएगा, एफिड्स या मिलीबग्स पेस्ट का अटैक भी हो सकता है और साथ में इसमें बड़े-बड़े पैचेस भी आ सकते हैं Fungus की वजह से। तो ओवर वाटरिंग मत होने दीजिएगा, बस चेक करना है। अगर आपको लगता है काफ़ी सूख गई है एक दिन में और ज़्यादा सूख जाएगी, कम्प्लीटली ड्राई हो जाएगी, तब आपको इसको पानी देना है। एक चीज़ और है, अगर आप गीली मिट्टी में बार बार पानी देंगे तो इसकी मिट्टी में वाइट वाइट जमा होने लगता है। ये Fungus भी हो सकती है और जो हमारे पानी में सॉल्ट मिनरल्स हैं वो भी हो सकते हैं। areca palm में एक और प्रॉब्लम आती है हार्ड वाटर की। हार्ड वाटर की वजह से इसकी लीव्स में वाइट कलर के पैचेस आने लगते हैं। ये प्रॉब्लम कुछ जगह बहुत ज़्यादा है, तो मेरे यहाँ भी ये प्रॉब्लम है। मैं क्या करती हूँ, कभी-कभी इसमें नॉर्मल टैप वाटर देती हूँ जिसमें टीडीएस हाई है, और कभी-कभी फ़िल्टर वाटर देती हूँ जिसमें टीडीएस कम होता है, तो ओवरऑल मिनरल बैलेंस रहते हैं। areca palm एक बहुत ही स्लो ग्रोइंग indoor plant है। हम इसको डायरेक्ट धूप में नहीं रखते हैं, ना ही ये फ्लावरिंग करता है और ना ही ये फ्रूटिंग करता है। तो आप इस पर कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र मत दीजिएगा, एन पी के वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपल ऑर्गेनिक लिक्विड फर्टिलाइज़र दीजिए। मैं इसकी ग्रोइंग पीरियड में, that is February से लेके सितंबर तक, हर दो दो महीने में लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ। मोस्ट ऑफ द टाइम मैं काउ डंक लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ, ये बेस्ट है indoor प्लांट्स के लिए भी। बारिश के पहले मैं एक बार नीम की खली का liquid fertilizer, that is neem cake liquid fertilizer देती हूँ। विंटर्स शुरू होने के पहले मैं एक बार मस्टर्ड केक लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ, दैट्स इट. इसके अलावा मैं कुछ नहीं देती हूँ। अगर आप अपने घर पे काउ डंक लिक्विड या मस्टर्ड केक या नीम केक नहीं बना सकते हैं तो आप simply seaweed solution order कर लीजिए, ख़रीद लीजिए और वो अपने plant में दे दीजिए। एक क्वेश्चन बहुत उठता है कि areca palm को एप्सम सॉल्ट दे सकते हैं या नहीं। areca palm को एप्सम सॉल्ट बिल्कुल दे सकते हैं अगर एप्सम सॉल्ट की ज़रूरत है। अगर plant को एप्सम सॉल्ट की ज़रूरत नहीं है फिर भी आप दोगे तो plant स्ट्रेस में जाएगा और इसकी टिप ब्राउन हो जाएगी। एप्सम सॉल्ट क्यों देते हैं, कैसे देते हैं, कब देते हैं, इस पे मेरे चैनल पे वीडियो है, आप देख सकते हैं। इस plant में मैं एक स्पेशल ट्रीटमेंट ज़रूर करती हूँ। महीने में एक बार मैं इसको दालचीनी का पानी देती हूँ। मैं दालचीनी को पीसती हूँ, पीसने के बाद उस करीब आधे लीटर पानी में एक या दो टेबल स्पून बॉईल करती हूँ, उसका काढ़ा बनाती हूँ और करीब दस लीटर पानी में मैं इसको मिक्स करती हूँ, बिल्कुल अच्छे से डाइल्यूट करती हूँ और फिर वो मैं areca palm को देती हूँ। दालचीनी मैं इसलिए डालती हूँ क्योंकि ये एक ऑर्गेनिक रूटिंग हार्मोन है। ये रूट्स को प्रोटेक्ट करते हैं, रूट्स की अच्छी ग्रोथ करते हैं। As compare to other indoor plants हम areca palm में ज़्यादा पानी देते हैं तो कहीं अंदर रूट्स ख़राब ना हो जाएं, उनमें Fungus ना लग जाए, इसलिए मैं दालचीनी का पानी डालती हूँ। और इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बस आप इसको अच्छे से पानी में घोल के दीजिएगा। areca palm को अगर आपने बिल्कुल सही जगह पर रखा है बिल्कुल सही से पानी दे रहे हैं, हर दो महीने में लिक्विड फर्टिलाइज़र दे रहे हैं, उसमें कोई कमी नहीं है, सब कुछ परफेक्ट है, तो इसमें कीड़े नहीं लगते हैं, बिल्कुल नहीं लगते हैं। लेकिन अगर आपको इसकी मिट्टी में कुछ कीड़े दिख रहे हैं, I am not talking about earthworm, अगर आपको पेस्ट दिख रहे हैं तब आपको नीम का सोल्यूशन डालना होगा। नीम ऑयल सोल्यूशन से बेटर होगा कि आप नीम की पत्तियों का सोल्यूशन बना के इसमें डालो। इसका वीडियो मेरे चैनल पे है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, आप देख सकते हो। अगर आपको पेस्ट नहीं दिख रहे हैं लेकिन ऊपर ग्रीन Fungus दिख रही है या ब्राउन कलर की एल्गाई जैसी दिख रही है या वाइट Fungus दिख रही है, तो उसके लिए आपको दालचीनी का यूज़ करना होगा। उसका वीडियो भी मेरे चैनल पे है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी। अगर आपको इसके plant में मिलीबग्स, एफिड्स, एंट्स दिख रहे हैं, then आपको नीम का सोल्यूशन बनाना होगा। आप चाहे नीम की लीफ का सोल्यूशन भी बना सकते हो, वो भी डाल सकते हो। अगर वो नहीं है तो नीम ऑयल ख़रीद के एक लीटर पानी में एक टेबल स्पून नीम ऑयल, उसमें एक या दो ड्रॉप हैंड वॉश मिक्स करके इसका plant पे स्प्रे करना है। एक दिन plant पे स्प्रे करिए और नेक्स्ट डे इसको अच्छे से पानी से धो दीजिए। अगर आप ऐसे करोगे तो आपके plant से पेस्ट भी ख़त्म हो जाएंगे। हम areca palm की एज सच प्रूनिंग नहीं करते हैं, हम इसकी ट्रिमिंग करते हैं। अगर इसकी कोई फ्रॉन्ड पूरी तरीके से ख़राब दिख रही है, आ, मतलब उसकी लीफ बर्न हो गई है, पुरानी हो गई है या कुछ Fungus का अटैक है, आप पूरी पूरी फ्रॉन्ड काट दो। दूसरी चीज़, अगर आपको इसकी टिप ब्राउन दिख रही है तो आप उसको कट कर दो। Areca palm हर छोटी से छोटी बात पे अपनी टिप ब्राउन कर देता है। आपने पानी सही से नहीं डाला या आप पानी डालना भूल गए या आपने पानी ज़्यादा दे दिया या टेम्परेचर अप हो गया, टेम्परेचर डाउन हो गया, सनलाइट ज़्यादा पड़ गई, फर्टिलाइज़र की कमी हो गई। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि areca palm हमारा डेकोरेटिव plant है, ये अच्छा नहीं लगता है अगर इसकी टिप ब्राउन होती है। और दूसरी चीज़, जो टिप ब्राउन हो चुकी है वो वापस से ग्रीन तो होगी नहीं और plant अपनी एनर्जी फालतू में इसमें वेस्ट कर रहा है। जितनी भी ब्राउन टिप दिखती है आप उनको हटाते रहो। इसकी क्लीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसीजर है, लेकिन ये करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने आज तक अपने areca palm की लीफ को किसी टिश्यू पेपर से या कॉटन से नहीं क्लीन किया है तो प्लीज़ क्लीन करिए। इसकी फोटोसिंथेसिस भी अच्छे से होती है, प्लस इसकी शाइन भी मेंटेन रहती है। सिंपली गीले कपड़े से आप पोंछ दो। और टाइम टू टाइम इस पे पानी का स्प्रे करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसको ह्यूमिडिटी और मॉइस्चर बहुत पसंद है। So this was all about areca palm. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, आपके लिए यूज़फुल है, तो प्लीज़ आप इसको लाइक ज़रूर करिएगा। आपके लाइक करने से ये वीडियो और लोगों तक पहुंचता है और इसकी रीच बढ़ती है। So make your own garden, be safe and stay connected. Bye bye.